प्यारे बच्चों, आज आपको काइंड्स ऑफ क्वेश्चन सेंटेंसेस यानी क्वेश्चन सेंटेंसेस कितने प्रकार के होते हैं ये बताने के लिए जा रहे हैं। पूरा का पूरा वीडियो उसी पर आधारित है कि आप कैसे कैसे क्वेश्चन करते हैं और उसका आंसर आप कैसे दे सकते हैं, इसी पर आधारित है। तो आपको kinds of questions here there are only three kinds of questions. ऐसे मुख्यतः तीन प्रकार के ही क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको हम चार तरीके के क्वेश्चन बताएंगे, चार प्रकार के क्वेश्चन बताएंगे। अब स्टार्ट करते हैं। आपको पहला है आपको yes no question. The reply to this question is yes no. इस क्वेश्चन का आंसर आप यस और नो में दे सकते हैं। किस क्वेश्चन का आंसर यस और नो में दे सकते हैं? तो ये पहला है, हैव यू हैड लंच, क्या आपने लंच कर लिए? दूसरा है, is there a lizard in kitchen, क्या किचन में एक लिजार्ड है? Will she go out this evening, क्या इस शाम वह जा रही है, बाहर जा रही है? तो इस जितने भी क्वेश्चन आंसर है ये इसका आंसर आप यस और नो में कर सकते हैं। इसमें दूसरी बात यह गौर करके देखने वाली बात है कि इसका स्ट्रक्चर क्या है। इसका स्ट्रक्चर है तो गौर करके देख रहे हैं तो शुरू में क्या है, सब में हेल्पिंग verb है, हैव इज विल. तो इसका स्ट्रक्चर बनेगा हेल्पिंग verb, उसके बाद सब्जेक्ट आ रहा है तो सब्जेक्ट है, उसके बाद मेन verb है तो मेन verb, उसके बाद प्लस करके ऑब्जेक्ट देते हैं या उसका कॉम्प्लीमेंट, उसके बाद क्वेश्चन मार्क दे देते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन यस नो क्वेश्चन का स्ट्रक्चर बन जाता है और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Helping verb is am are was were have has had, जो ये आता है ये सारे के सारे हेल्पिंग verb है। इसमें हेल्पिंग verb में दो होता है, एक प्राइमरी होता है और एक मॉडल होता है। मॉडल में can, could, may, might, shall, will, should, would, ought to, use to, ये सारे के सारे 24, 25 जो हेल्पिंग verb होते हैं यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट दीजिए, उसके बाद मेन verb दीजिए, उसके बाद आप यस नो क्वेश्चन बना सकते हैं। दूसरा टाइप का क्वेश्चन है आपका, ये तो पहला हो गया। दूसरा है डब्ल्यू एच क्वेश्चन।
The reply to them is not a simple yes no. इसका जो आंसर होगा यस और नो में आप नहीं कर सकते हैं, but one from an open range of responses. लेकिन आप एक बड़े रेंज, बड़े क्षेत्र की तरह आप रिस्पॉन्स दे सकते हैं, उसका प्रतिक्रिया प्रति उत्तर दे सकते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, वेयर is Nitya's house, Nitya's का घर कहाँ है? आंसर बनेगा इट इज़ इन हाजीपुर। तो ऐसे आंसर कर सकते हैं। तो जिसका जहाँ घर रहेगा उसका घर का नाम ले सकता है यदि ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो। नेक्स्ट है आपका how do you open this, यानी कोई बॉक्स है या कोई चीज़ है उसको खोलना है तो इसका आंसर कर रहा है कोई by turning the knob in the anti clock direction. इसको एंटी क्लॉक डायरेक्शन में आप घुमाइए तो ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक ओपन रेंज का आंसर मिल रहा है। नेक्स्ट है आपका where do you come from, आप कहाँ से आते हैं? I come from Patna. तो इस तरीके से ये जितने भी क्वेश्चन है यहाँ पे, वेयर is Nitya's house या how do you open this या वेयर do you come, तो इसका यदि आंसर हम करते हैं यस और नो में तो इसका आंसर जो होगा गलत हो जाएगा, ये फुलफिल नहीं कर पा रहा है। तो इसको बोलते हैं डब्ल्यू एच क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका कि this questions, this question are formed using question word. ये जो क्वेश्चन का सेंटेंस बनता है यह क्वेश्चन वर्ड से बनता है। क्वेश्चन वर्ड हो कौन कौन सा है ये देखेंगे और इसका, अ, प्रकार भी देखेंगे, इसका नेचर भी देखेंगे और इसका स्ट्रक्चर सहित एग्जाम्पल भी देखेंगे। तो इसका स्ट्रक्चर होता है W H plus helping verb, W H word और उसके बाद हेल्पिंग verb देंगे, उसके बाद सब्जेक्ट देंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट मेन verb, मेन verb, उसके बाद ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट्री जो कुछ होगा आगे हम बढ़ाते जाएंगे जो सेंटेंस का पार्ट होता है।
इस हिसाब से व्हाट व्हाट एक डब्ल्यू एच वर्ड है, यह नेचर या टाइप नेचर या टाइप को शो करता है और उसी के लिए यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहे हैं what is the colour of this bike तो ये टाइप बता रहा है, यानी टाइप पूछ रहा है कि किस टाइप का रंग है, किस टाइप का रंग है, कलर है। तो इसका आंसर जो कुछ बने, इसका आंसर सामने वाला देगा कि किस प्रकार का ये, किस टाइप का ये कलर है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका व्हेन. व्हेन का यूज़ टाइम के लिए किया जाता है। व्हाट का यूज़ नेचर और टाइप के लिए, व्हेन का यूज़ टाइम के लिए किया जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बताएं आपको, when is she singing a song, वह गाना कब गा रही है। नेक्स्ट आपका वेयर। वेयर जो है प्लेस से रिलेटेड होता है। जब प्लेसेस प्लेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना होगा तो वेयर का यूज़ करेंगे। Where was you living last month, last month तुम कहाँ थे, लास्ट मंथ तुम कहाँ रह रहे थे। तो कहाँ का आंसर प्लेस से पूछ रहा है तो इसका वेयर से स्टार्ट होगा। हु, हु पर्सन के लिए आता है। इससे एग्जाम्पल है आपका हु हैज़ डन दिस, यह किसने किया है। हु हैज़ डन दिस, यह किसने किया है, तो कोई आदमी ही करेगा, इसके लिए हु का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है आपका हुज। हुज का मतलब होता है किसका, किसके। एग्जाम्पल है whose advice will you take, आप किसकी सलाह मानेंगे, आप किसकी सलाह मानेंगे, तो ये भी आदमी के लिए ही यूज किया जाता है। नेक्स्ट है आपका हाउ। हाउ मैनर शो करता है, जैसे कि मैनर मतलब आदत है। How do you do this job, आप इसको कैसे करेंगे, तो किस मैनर से करेंगे ये आपको बताना होगा। नेक्स्ट है how much. How much amount के लिए यूज़ किया जाता है। अनकाउंटेबल Noun हो तो उसके लिए हाउ मच का यूज़ किया जाता है, और काउंटेबल होगा तो हाउ मेनी का यूज़ किया जाएगा। इस एग्जांपल आपको दिया है, how much does this book cost, इस बुक की कॉस्ट कितनी पड़ती है। हाउ मेनी का ये काउंटेबल या नंबर के लिए यूज़ किया जाता है। एक के बात और यहाँ पे देखना होगा कि व्हिच होज और हाउ मेनी का यूज जब हम करते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि ये क्वेश्चन वर्ड यानी व्हिच, होज और हाउ मेनी के जस्ट बाद एक कोई नाम यदि आ रहा है, कोई भी नाम यदि आ जाए तो उस क्वेश्चन वर्ड के जस्ट बाद उसका नेम पड़ेगा, उसके बाद हेल्पिंग verb आएगा, उसके बाद सब्जेक्ट आता है, उसके बाद मेन verb आता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहे हैं कि हाउ मेनी पीपल कम, तो यहाँ पे हेल्पिंग verb मेन verb आ गया है यहाँ पे, और यहाँ पे जो आया है हाउ मेनी, उसके जस्ट बाद क्या आया, कोई नेम के बदले यहाँ पे पीपल आ रहा है, पीपल भी नेम होता है। तो इस स्ट्रक्चर में डब्ल्यू एच वर्ड के जस्ट बाद नेम आया है, उसके बाद मेन verb आया है, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बनाया जाता है, ये भी सही है। नेक्स्ट है आपका होम। होम मतलब होता है किसका या किसको। होम डिड यू आस्क, आप किससे पूछे हो, आपने किससे पूछा है या किससे सलाह मांगे हैं, तो उसके लिए हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वर्ड है आपका होज। यहाँ पे होज लिखना था, चलो whose, whose dog does not bark, किसका कुत्ता नहीं भौंकता। तो यहाँ पे हुज जो है आदमी के लिए यूज किया गया है, उस, उससे प्रोसेस का जो है ना शोक हो रहा है कि किसका कुत्ता, किसका कुत्ता नहीं भौंकता है, तो यहाँ पे आदमी के लिए यूज किया गया है। आदमी का मतलब है कि उसका ऑनर है, डॉग का ऑनर है, उसके लिए यहाँ पे यूज किया गया है। व्हिच बॉय कम्स लेट, कौन लड़का लेट आता है, तो यहाँ पे व्हिच भी एक डब्ल्यू एच वर्ड है। नेक्स्ट है आपका हाउ लॉन्ग। हाउ लॉन्ग ये भी टाइम से रिलेटेड होता है, इससे टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल है how long do you live at Banaras, आप कितने दिन बनारस में रुके हैं। नेक्स्ट है आपका व्हाट एवर। व्हाट एवर मतलब होता है जो कुछ भी। इससे एग्जाम्पल लिए हैं whatever What ever he does, यानी वह जो कुछ भी करता है, डज विथ सिंसियर, वो ध्यानपूर्वक करता है। Whatever he does does with sincere, वो जो कुछ भी करता है वो सिंसियरी यानी अच्छे तरीके से करता है। नेक्स्ट है आपका वेयर एवर। वेयर एवर मतलब होता है कि जहाँ कहीं भी। एक इसका एग्जाम्पल है वेयर एवर ही गोज, वो जहाँ भी जाता है, गेट्स रिस्पेक्ट, वो जहाँ भी जाता है सम्मान पाता है। नेक्स्ट है आपका when ever. When ever ये भी टाइम से रिलेटेड है। When ever मतलब होता है जब कभी भी। Whenever he comes quarrel with me, वो जब कभी भी आता है मुझसे लड़ता है या झगड़ा करता है। नेक्स्ट है आपका वाई। वाई रीजन शो करता है। Why is she coming today, वह आज क्यों आ रही है, वह आज क्यों आ रही है। तो इसको यदि रीजन बताना होगा तो इसका क्वेश्चन करना, ऐसा क्वेश्चन करने के बाद इसका रीजन पता चलेगा। लास्ट, सबसे जो लास्ट आपका है, ये ऐसा क्वेश्चन है कि स्टेटमेंट से क्वेश्चन पूछा जाता है। Question arise, questions arise from from a statement. एक स्टेटमेंट से आप किस तरीके से क्वेश्चन अराइज करते हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आप उठाते हैं, ये देखना होगा। और ये प्रचलन में ढेर सारा है, लेकिन आदमी को पकड़ से बाहर होता है। एक पत्रकार या एक वकील या जो सेंसिटिव लोग होते हैं, स्टेटमेंट से ही क्वेश्चन निकालते हैं और ये बहुत ही रिमार्केबल होता है। एज ए स्टेटमेंट, जैसे कि एक स्टेटमेंट दिए रहे हैं आपको, an old woman wants to buy a house, ये स्टेटमेंट है, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है। एक बुजुर्ग महिला एक हाउस खरीदना चाहती है, एक हाउस खरीदना चाहती है। आपके दिमाग में क्लिक होगा, जो ही स्टेटमेंट आवे तो दिमाग में घूमना चाहिए वेयर, यानी हाउस जो खरीद रही है वो कहाँ खरीद रही है। वाई, अब ये बुजुर्ग हैं तो क्यों खरीद रही हैं। What cost, तो उस जो हाउस है उसका कॉस्ट क्या है, उसका कीमत कितना है। और जब वो खरीद रही है तो व्हेन, कब खरीद रही है। तो ऐसे ऐसे एक स्टेटमेंट से क्वेश्चन निकालना, इस एक स्कॉलर की बात होती है, तो स्कॉलर लोग जो होते हैं इसी से क्वेश्चन बना लेते हैं और उसका आंसर भी ढूंढ लेते हैं। नेक्स्ट से इसका एग्जांपल एक और दे दिए हैं आपको, Sana is going to Delhi, Sana is going to Delhi, Sana Delhi जा रही है। तुरंत माइंड में क्लिक होता है वाई, क्यों जा रही है, व्हेन, कब जा रही है, सुबह की या शाम में, विथ हुम, लड़की है यह लड़की है, किसके साथ जा रही है? What purpose, किस उद्देश्य से जा रही है? हाउ, कैसे जा रही है? रेलगाड़ी से जा रही है या फ्लाइट से जा रही है या पैदल जा रही है? तो इस तरीके से स्टेटमेंट से आप क्वेश्चन बना सकते हैं और बनाना भी चाहिए। तो उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो इसको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, आप देख ही रहे हैं।